हाई व्रिवन आप सभी का हमारी यूटूब चैनल पे वेलकम हैं आज की इस इंपॉर्टन सेशन में हम डिसकस करने वाले हैं यूजी सीनेट और दूस से रिलेटेड कुछ वेरी इंपॉर्टन कोश्चन सुनक्या अनसर्स यह सभी कोश्चन आपके रिल इग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टन डोल प्ले कर सकते हैं अगर आफ मारे चैनल पे फर्स टाम विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आफ मारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन करना चाहते हैं विडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा वहां से सीधे आफ मारे टेलिग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं और अपने एक्जाम के एक शांदार प्रिक्रेशन कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की important class इस class की जो खुसुसित है वो ये की हमने सर्फ आपको question का answer बतलाते हैं बलकर उसके साथ साथ में दूसरे important चीज़े भी आपके साथ में share करते हैं तो आज इस class का हमारा जो पहला question है पहला question आपके सामने देखें यहां पे हैं जेल में दो जुम्रे सही हैं और दो घलत हैं सही जुम्रों की निशान दही कीजिए पहला जुम्रा जो आपके सामने हैं सब्रस और खुतम मुश्तरी मुलावधी की तसानीफ है दूसरा जुम्रा है रानी केत्की की कहानी का उसलूख अर्बी वो फारसी आमेज है तीसरा है फसान आजाए देहली में लिखी गई लिखी गई और चोथा है मीर अमंग देहली में पैदा हुई आप मुझे बताएंगे इस कोशन का जो सही जवाब होगा वो क्या होगा जाएंगे इस लिखास से पहला जुम्रा दुरूस से और साथी साथ में जो फूर्थ जुम्रा है ये भी दुरूस से यानि सब्रस और प्तुमुश्टरी मुल्लावची की पसानिफे बिलकु सही है मीर अमंग देहली पैदा ये भी सही है कानपुर में लिखी गई है इस बात को याद रखेंगे और इसमें लखनो की तहजीब और मौशरत के अकासी की गई है अब मैं कुछ कोशन आप से करूँगा आप उनकी जवाब बताएंगे सबसे पहला कोशन मेरा आप से ये है किस सबस जो है ये किसकी फरमाईश पर और कब लिखी गई इसका सन बताएंगे आप किसकी फरमाईश पर और कब लिखी गई साथे साथ में कुत्व मुश्टरी के बारे भी यही चीज़ आप मुझे बताएंगे कब लिखी गई और किसकी फर्माईश पर लिखी गई इसी के साथ साथ में रानी केत्की की कहानी कब लिखी गई है और किसकी फर्माईश पर लिखी गई दूनी चीज़े आप क्लियर कीजी इसी के बाद में आप मुझे फसान आजायब के बारे बताईएगा फसान आजायब जो है कब लिखी गई है और कहा लिखी गई है कोशन का जवाब आपको ऐसी सवाल में मिल चुका है तो चलिए एक एक चीज़ समझे लेते हैं सबसे पहले हम बात करते हैं सबस के बारे में तो सबस जो दासान है मुलावजी की ये लिखी गई है 1635 में किसकी फरमाईश पर अबदुल्ला कुतुब शाह की फरमाईश की और ये कब लिखी गई है 1803 EC में किसकी फरमाईश पर नवाब हुसेन अली खां की फरमाईश पर बात करते हैं फसान आजाएब फसान आजाएब रजब अली बेक सुरूब की दास्तान है और ये लिखी गई है 1824 EC में इस बात को जरूर जहन में रखी गा अब हम बात कर लेते हैं सीधे नेक्स कोशन की अगला कोशन जो हमारे सामने है दर्जेल में से किस रिसाले नी रुमानवी तहरीक को फरोग दिया देखे चार आफशन आपके पास में पहला आफशन है शब फूम दूसरा है मखजन तीसरा है सबरस और चौता है शायर आप मुझे बताईएगा इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा मुझे अमीद ही कि सब लोग भी सवाल का जवाब दे चुके होंगे तो इस कोशन का करेक्ट टांसर हो जाएगा आपका दूसरा यानि रिसाला मखजर अब हम बात करतें सीधे हैं इस कोशन की अब्दुलकाद्र सरवरी ने मौर्फीम के लिए कौन सा उर्दू लफ्स इस्तेहमाल किया है मौर्फीम के लिए कौन सा अर्दू लफ्स इस्तेमाल किया है आफशन आपके पास में तश्कीलियात हैं तश्कीला हैं रूप हैं और रुख हैं आप मुझे बताईएगा इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा अमीद करता हूँ कि सब लोगी सवाल का जवाब दे चुके होंगे तो इस कोशन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका दूसरा यानि तश्कीला अगर दो चीज़े में आप से पूछेंगा उनको जवाब बताईएगा जैसे कि इंपोरडन्ट चीज़ आद बताएगा बार्फिमिया आथ किसे कहते है इसको आप बताएंगे साथी साथ में चीज़ और दोख्यों किसे कहते है यसे ऐग्जाम में जो इसितलाहा थे ऐग्जाम में पूछी गईए जरूर याद रखेंगे तो मार्फिमियाद यानि कि इसका मतलब क्या है नहियाद लफस की साथ यानि अलफाज कैसे बनते हैं दूसरे से बिल करके इसका मुताला हम किसमे करते हैं मार्फिमियाद पर नहियाद ठीक है और फोनिमियाद किसी जुबान में इस्तेमाल होने वाले इंत्याजी आवाजों का नुटारा करते हैं वो हम फोनिमियाद में करते हैं तो यह दो इस्तिलाहत जो मैंने आपके साथ में शेयर की जरूर याद रखेंगे एक इर्रिलिवन्ट चीज आए इस कोश्चन से गरा हम बात करूं उस पर रिल्टर नहीं है रूप देखें आप गया है पिछली क्लासे हमने आपको बताया था कि रूप जो है यह किसकी रुबाईयाद का मजमुआ है आप सब को मिल करता हूं कि याद भी होगा तो रूप जो ही फिराग गोरख पूरी की रुबाईयाद का मजमुआ है जरूर याद रखें चलिए बात कर लेते हैं आप नेक्स कोश्चन की सरासर इशक के हैं इसमे राजां किये से इशक बाजी इशक बाजां ये शेर किस मसलवी से माखूज है देखिए जो आफशन आपके पास में दियेगे है पहला आफशन है फूल बन दूसरा है कुत्व मुश्चरी तीसरा है बुकेट कहनी और फूर्थ है कदंगा और कदंगा इस कोश्चन का जवाब आपको क्या होजाएगा जली सब्लों बता दीजेगा तो इस सवाल का जो आपका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा पहला यानि फूल बन फूल बन किसकी मसल्मी यह आप सभी को मालूम होगा इबने निशाति जरूर याद रखिएगा सेलिए हम बात कर लेते हैं सीधे नेक्स कोश्चन की शायर और उनके शायरी मजमूर के इतिमार से दो जूम्रे सही है और दो गलत है सही जूम्रों की निशान दही कीजिए सही जूम्रों की निशान दही कीजिए आप मुझे बताईएगा इस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट रांसर क्या हो जाएगा आयोब समय लोगे सवाल का जवाब दे चुके होंगे तो अब मैं आप मता देता हूँ इस कोशन का करेक्ट रांसर आपका क्या हो जाएगा जल्दी सिमार कर लीजीगा आपका आफशन हो जाएगा बाप यानि इसमें यह जुम्रे दुरुसें वो पहला जुम्रा दुरुसें और दूसरा यह दुरुसें इरान वे अजनबी यह नून मीम राशिद का शेरी मजमुआ है बिंतलम हाग यह भी अख़वल इमान का शेरी मजमुआ है लेकिन अगर हम बात करें नई दुनिया को सलाम गी किसका है तो मालूम होना चाहिए सब्दार जाफरी का है और फ्रोजा किसका है मुईन अहसन जजबी का अब यहां पे जितने में शेरी शख्सियात के राम आए हैं इनके बारे हम बात कर लेते हैं अब से पहले हम बात करते हैं नून मीम राशिद आप मुझे बताईएगा आपका नाम क्या है तो आपका पूरा नाम है नजर मुहमद राशिद आपका तखल्स क्या है तो याद रखेंगे इंपॉर्टेंड गुलाव आपकी पैदाईश के अगर हम बात करें तो 1910 इसी में पंजाब में आपकी पैदाईश हुई है और 1975 इसी में लंडन में आपका इंतिकाल हुआ है अब हम बात करते हैं अख्तर अइमान के बारे में तो अख्तरल इमान की पैदाईश हुई है 1915 इसी में बिजनौर में याद रखीगा और 1996 इसी में मुंबई में आपका इंतिकाल हुआ है आपकी खुदनविश्ट आर्टो बैगरफी क्या नाम बताईए गाजल दी समनो अख्तरल इमान की खुदनविश्ट का नाम क्या है तो मुंब कर लीजेगा इस आबाद खराबे में क्या नाम है इस आबाद खराबे में इंपॉर्टन इस जरूर याद रखीगा चलिए अख्तरल इमान के बारे बात चीद हो चुकिए अब हम बात करते हैं मुईन आसन जजबी मुईन आसन जजबी के पैदाइश का मुईत मोट कर लीजेगा 1912 इसी में आजम गड़ में आपकी पैदाइश हुई है और 2005 इसी में आजम गड़ी में आपका इंतिकाल हुआ है अले सरदार जाफरी अले सरदार जाफरी की पैदाईश का वही है नोट कीजिएगा 1913 एसी में बल्रामपुर में और 2000 एसी में बंबई में आपका इंतिकाल हुआ है आपके किताब याद रखें कि जामे पूछी गई है तरक्टी पसंद अदब याद रखेंगा तरक्टी पसंद अदब किसकी तस्नीफ है तो जवाब हो जाएगा सरदार जाफरी अच्छा अगर मैं इन ही आफशन को यानि नून, निम, राशिद, अख्पर, अइमान ये चारो आफशन में कंसीरर करनू और आफसे कोशन पोचू कि इन में से किसे ग्यान पिट इनाम बिला है यानि किस शखसियत को ग्यान पिट इनाम से नवाजा गया है तो आपका जवाब क्या होगा, जल्दे से आप मुझे बता दीजिए तो इस कोशन का जवाब आपका हो जाएगा Ali Sardar Jafri किसका गाभ हो जाएगा Ali Sardar Jafri छलेवान मँठतें सीधे Next Question की तरफ जेलबे दो زूमरे सही है और दो गल mano है आफ दो गलत हैं सही जुम्रों के निशान दही केजी चीह आफ मुझे वताएगा इस लगारी का सही जबाब क्या हो जाए कोशन इंपॉर्टन ने सबी ये बहुत ही अच्छे कोशन है ये प्रिवेसर एक्जाम में कोशन पूछे गये हैं सबी हम आपको प्रिवेसर कोशन भी सवाल करवाते हैं यकिन मालिए उम्यद करता हूँ कि सब लोग इस सवाल का जवाब दे चुके होंगे तो इस कोशन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा वो दूसरा ओॉफ्टन यानि इसमे पहला जुम्रा दुरूस से और साथ साथ दूसरा यानि हिंदुस्तान इलिसान आतका का ये किस की किताब सिय्ट एक शाह हुस्नी पीछे में हम BAD करचे हैं ARDU ZUBAN KI Tारिक है विर्जा inn Coheello ZUBAN और IVMA किसकी तसनीभ दासान जुबान अर्दु जदिद यह किसकी तसनीभ दुनों के सिबारे मुछे आप जल्दी से बतादीजे उम्मिद करता हूँ कि सब लोगे सवाल का जाब दे चुके होंगे तो आप मैश कर लिजएगा दास्साम जबान अर्दू ये शौकस सब्जवारी के तस्नीफ है तो फिर जबान और इल्म जबान किसकी किताब है तो नोग कर लिजएगा अब्दुल्कादर सर्वरी क्याना मतया हमने अब्दुल्कादर सर्वरी पीछे इनका नाम भी देखे आया था इसलिए इसको याद रखिये बहुत ही इंपॉर्टन है इंसे डिलेटर्ड इग्जाम में कोशन आप से पूचे जा सकते है चली अब हम बात कर लेते हैं सीधे नेक्स कोशन की मुसन्निफिन और किताबों के इतिबार से दुर्स जोड की निशान दही कीजिए सबरस के सामने फजल अलिखा फजली हैं जहा के सामने हबीब तन्वीर हैं कर्बल कथा के सामने मुहमद असने आगरा बाजार के सामने मुल्ला वजह हैं तो आप मुझे बताएंगे इनने से कौन सा आफशन होगा आपका जवाब मैं उमीद करता हूँ कि सब लोग इस सवाल का जवाब दे चुके होंगे तो अब मैं सीधे आप मुझे बता देता हूँ इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा तो आपको अंसर हो जाएगा फूर्त यानि सबरस किसकी तखलीक है तो आपको मालूम होना चाहिए मुल्ला वजही जहा किसका ड्रामा है मुहमद हसन का इंपॉर्टन्ट है लेकिन ये आपको मैश करना आना चाहिए इस तरह कोशन में जल्दवाई करेंगे तो कोशन आपके गलत हो जाएगा चलिए अब यहां में कुछ इंपॉर्टन्ट चीज़े मैं आपसे पूछता है जब बताइएगा आगरा बाजार जो ड्रामा है ये कब स्टेज पर पेश किया गया कब खेला गया तो नोट कर लीजेगा जामिया मिल्या इसलामिया में 1954 इसी में ये मुझे बताइएगा ये किस शायर की जिन्दगी और उसकी तखलीकात पर मबनी ड्रामा है आगरा बाजार किस शायर की जिन्दगी और उसकी तखलीकात पर मबनी ड्रामा है तो जवाब हो जाएगा नजीर अकबर आबादी क्या जवाब हो जाएगा नजीर अकबर आबादी जहाग बियसा कि आपने हमेश किया महमल असन का ड्रामा है तो जहार जो ड्रामा है इससे रिर्ट मत आईएगा ये कितने मनाजर पर मुश्तमिल ड्रामा है तो जवाब आपका हो जाएगा छे मनाजर पर मुश्तमिल ड्रामा है ये ड्रामा पहली बार कब शाय हुआ था तो याद रखेंगे 1977 इसी में किस रिसाला में असरी अदब में एक्जाम में कोशन ये आ चुका है असरी अदब में पहली बार शाय हुआ था इस बात को जेल में रखीगा चलिए अब हम बात कह लेते हैं सीरे नेक्स कोशन की जेल में दो जुम्रे सही हैं और दो गलत हैं बहुत ही important कोशन से अगर आप इन कोशन को prepare कर लेते हैं तो यकीन मानिए जरूर आपके एक्जाम में आपको बहुत सारे कोशन रिपीट हो सकते हैं साथी साथ में बहुत सारे कोशन लगब हर कोशन आपको दूसरे कोशन को सवाल करने में आपको help करेंगे तो मुझे बताईएगा इस कोशन का जवाब क्या हो जाएगा इस दो जम्रे सही और दो गलत हैं पहला जम्रा है फोर्ट विलिम कॉलेज के कियाम का मकसद नौ वारित अंग्रेज अफसरों को अर्दू सिखाना था दूसरा है दार तर्जमा उस्मानिया और अंगाबाद में कायम हुआ तीसरा है अलिगर तहरी के बाने अकबाल थे चौता है दिल्ली कॉलेज के कियाम का मकसद नौसानियों को दो जबान असरी और साइंसी और अलूम की तालीम देना था सही जुम्रों के निशान दही किजी तो इस कोशन का सही जवाब जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा तीसरा यानि इसमें जो पहला जुम्रा है ये दुरूस से और साथ साथ पे जो फूर्थ ये दुरूस से ठीक है बात कर लेते हैं सीधे नेक्स कोशन की जेल में नाविलों और उनके करदारों के नाम धर्ज हैं सही जोड की निशान दही किजी हमारे कोशिज ये है कि आप इन्ही कोशन के जरी यूनिट वान से ले करके यूनिट टें तक के सब ही कोशन को आप सॉल कर ले चलिए बता देजी इस कोशन का जवाब क्या हो जाएगा खौदा की बस्ती दिखिये हैं वदान हैं फसान आजाद हैं अदास नसले हैं जल्दी से सब लोग अपने अपने आंसर आप मेशन कर देजी अमीद करता हूँ कि सब लोग इस कोशन का जवाब दे चुके होंगे तो अब मैं आपको बता देता हूँ इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा आपका पहला आफशन यानि पहला आफशन मारा सही हो जाएगा खुदा की बस्ती इसका कौन सा करदार है जल्दी से आप मुझे बता देंगे खुदा की बस्ती का कौन सा करेक्टर होगा में आंसर आपकी गलत हो जाते हैं उम्मेदी कि सब लोग अपने अपने जवाब मार कर चुके होंगे तो अब मैं आपको बता देता हूँ चली तो अब मैं आपको जवाब बता देता हूँ इन कोशन्स की तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए हम बात कर लेते हैं किसके बारे में शौकत सिद्धिकी के बारे आपकी पैदाईश हुई है 1923 सीमें याद रहीएगा लखनो और 2006 सीमें कराची में आपका इंतिकाल हुआ है मुणशी परेंचन कई बार रेपीट भी कर चुकें 1880 सीमें बनारस में और 1936 सी सीमें बनारस में आपका इंतिकाल हुआ है पड़ित रतना सरशाद, 1847 सीसी में याद रखेंगे, लखनों में आपकी पैदाइश हुई है, और 1902 सीसी में हैदराबाद में आपका इंतिकाल हुआ है, बात करते हैं, अब अब्दिल्ला हुसेन की बारे में, तो आपकी पैदाइश हुई है, 1931 सीसी में रावल पंडी में याद रखेंगे, पाकिस्तान में, और 2015 इसी में लाहोर में आपका इंतिकाल हुआ है, अब हम बढ़ते हैं सीधे नेक्स कोशन की तरफ, देखें नेक्स कोशन आपके सामने है, दो जुम्रे दिये गए हैं, दो सही हैं और दो गलत हैं, अच्छे से रिट कर लिजिए, फिर का अंसर हो जाएगा, तीसरा इसमें जो आफ्शन है, यानि इसमें पहला जुम्रा दूस से, और साथी साथ में फूर्थ जुम्रा दूस से, रुबाई में आम तरुपर अखलाक और तसूफ, फंद, मौइज़त और हिक्मत वगरा के मजामीन होतें, बिलकुल सही बात है, और फौर्थ अखल, रुबाई में तीन मिसरह होते हैं, ऐसा नहीं, चार मिसरु, रुबाई के तमाम मिसरों में ख्याल घ्र मर्मूत होता है, बिलकुल नहीं, ख्याल मुक्मल होता है, नशमें बात कर Mommy के मौशन की, जबानी एतिबार से, सही तर्टीब की निशान दही की कीजिए जवानी एतिबार से सही तर्टीब के निशान दही कीजिए आप मुझे वताईएगा इस कोश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा कर्रिक्ट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी से सब लोग अपने अपने अंसर मेशन कर दीजिए देखें पहला आप्शन अगर हम देख क्या हो जाएगा जल्दी से आप सब मार कर लीजिएगा आपका आंसर हो जाएगा तीसरा जुब्रा तीसरा आप्शन अब हम बढ़तें सीधर एक्स कोश्चन की तरफ तारिख विलादत के इतिमार से सही तर्टीब के निशान दही कीजिए इंपॉर्टन कोश्चन अच्छ खाद रस्वा अब्दुल्हलीम शर्ण इंतजार हुसेर तो सबसे पर यहां पर सरशार के बारे में अगर हम बात करें कि पीछे हम बात भी कर चुके हैं रिपीट कर देते हैं 1847 लखनों में आपकी पैदाइश हुई है और 1902 हैं हैदराबाद में आपका इंतिकाल हुआ है रस्वा के बारे मिकरन बात करें तो आपकी पैदाइश हुई 1889 हिस्वे जाद रखेगा लखनों में आपकी पैदाइश हुई है और 1931 हिसवे है हैदराबाद में आपका इंतिकाल हुआ है अब्दुलहलीम शर्ण आपकी पैदाईश विए 1860 हीसी में लखनों में और 1926 हीसी में लखनों में आपका इंतिकाल हुआ है बात कर लेते हैं इंतजार हुसेन के बारे में आपकी पैदाईश विए 1923 हीसी में याद रखेगा बुलंद शहर में और 2016 इस विए लाहुर में आपका इंतिकाल हुआ है तो देखें विए विलादत के इतवार से 1847 हैं 1859 अठारा साथ 1923 तो ये जुम्रा क्या हो जाएगा दुरूस तो जाएगा ये तरतीब करेट हो जाएगे बढ़ते हैं निया इस कोशन की तरफ मैं कैसे समझता कि तु है या कि नहीं हर दम मतगयरत खरत के नजरिया इस शेयर में शायर किसे मुखातब है पहला आफ़शन है अज़रत जिवईल अलिशसलाम से दूसरा है खुदा से तीसरा है आदम अलिशसलाम से और फोट है इस र आप दीजिएगा पहली बात तो ये कि ये किसका शेर है पहला कोशन बताईगा ये किसका शेर है दूसरा ये किस नजम से माखूज है किस नजम से माखूज है तीसरा और वो नजम उनके किस शेरी मजमे में शामिल है जिस शायर का आप नाम बताएंगा तो सबसे परे नोट कर में और ये नज़न उनके किस मजमे में शामिल है तुमालू होना चाहिए बाले जिप्री चली बात कर लेते सीधे नेसकोशन की अदब अदब कातिब किसकी तस्नीफ है? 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 अदब कातिब किसकी तस्नीफ है एक और किताब का नाम लोट करेंगे अस्रार बलाओवा इसे के साथ साथ में मुकदमा फी तारीख, Mुकदमा फी तारीख, इसे के साथ साथ में काबूस नामा, ये समय बहुत ही important किताबे हैं, अहम तस्नीफाथ हैं, तो नक्दु शेर के मसन्निफें कुदामा इबन जाफर याद रखेंगे अलु अम्दा किसकी तस्निफें इबन रशीक की अस्राल बलागा हैं अब्दल कादर जुर्जानी की मुकदमा फितारिखी किसकी किताब इबन खुल्दून की कादर सुनामा किसकी तस्निफें उन्सुरल माली की अमेद कि सब लोग इन चीज़ों को याद कर चुके होंगे अब हम बढ़ते हैं नेक्स कोशन की तरफ जेल में दो बयानात दिये गए हैं एक में दावा किया गया दूसरे में दलील दी गई है दोनों को गवर से पढ़ने के बात जेल भी दी गए जवाबात में से सही जवाब की निशान दही कीए दावा है मीर अमन उद्दू के एक एहम दास्तान नवे से क्योंकि उन्होंने बोस्तान ख्याल जैसी दास्तान लिखी अर्दू के एहम दास्तान नवे सो है जिल्मी मानियात को लिसानियात में पहली बार किसने अलाहिदा शुक्त पर पेश किया। आफशन देखिया आपको पासें ब्रेल हैं लेसंग हैं डीसोर्स हैं प्रोफेसर एलन है। तो इस कोशन का जवाब हो जाएगा आपका दूसरा लेसंग। बढ़ते हैं इस कोशन की तरफ जेल में दो जुम्रें सही हैं और दो गलत हैं। सही जुम्रों के निशान दही किजिए। आज की क्लास का एक इंप्रॉटन कोशन ये भी यानि आप कह सकते हैं वन आफ दा मोस्ट इंप्रॉटन कोशन। आप मुझे बताएगा इस कोशन का सही जबाब क्या हो जाएगा। तो इस सवाल का सही जबाब हो जाएगा आपका तीसरा औरॉटन यानि इसमन जो पहला जम्रा है ये दूस से सासाथ में जो तीसरा जम्रा है ये भी दूस से कैसे दूरू as 되지 अंुर अम समगा। मुला वजही इबन निशाती खवासी का तालुक जो है किसे है कुतुब शाही ऐसे है मलुख खुशनोद मुकीमी और रुस्मी का तालुक इसे आदल शाही ऐसे है इस लिहास ये दोनों जुम्रे सही है अब हम बढ़ते हैं सीधे ने इस कोशन की तरफ मुखकिन और किताबों के इतिवार से सही जोड की निशान दही कीजी इंपॉर्टन कोशन ये भी है आप मुझे बताइएगा इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्ट अंसर क्या हो जाएगा अच्छे से रेट कर लीजे फिर अपने अपने जवाब मार कर लीजे ताकि आप ये खूब प्रैक्टिस हो जाए उमीद करता हूँ कि सब लोगे सवाल का जवाब दे चुके होंगे तो इस कोशन का करेक्ट अंसर हो जाएगा आपका तीसरा आफ्चन यानि मुहिद दिन गादरे जोर की तस्नीफ कोँ सी है सरगुजश्चत गाले नसीर दिन हाश्मी की कोँ सी है दकन में अटू रशीद हसन खाह की कोँ सी है इंशा और तलफुस मौलव अवद्धुल्हक की कोँ सी है चन्द हम असर चली अब हम बात कर लेतें सीधे नेक्स कोशन की जेल में दो जुम्रे सही हैं और दो गलत हैं सही जुम्रे की निशान दही केजिए पहला उप्शन देखी पहला जुम्रा है शेहजादा गुल्फाम ड्रामा इंदर सभा का करदार है दूसरा जुम्रा है जखाक अबीब तन्वीर का ड्रामा है ऐसा बिलकुल नहीं जब की ये मुहम्मद असन का ड्रामा है यहुदी की लड़की और रुस्म सहराव आगाश काश्मीरी के ड्रामे है बोस्ताने ख्याल मुल्ला वज्जी की दास्ताने बिलकुल नहीं तो ये दोनों जुम्रे इनकरेक्ट नहीं पहला और चौता पहला और चौता हमारा जवाब हो जाएगा यानि कौन सा अंसर हो जाएगा स्वारी पहला और तीसरा तो आपका जवाब हो जाएगा फौत इस तरह से मारा जवाब क्या हो जाएगा फूर्ज जरूर याद रखिएगा चलिए बात कर लेते हैं सीधे नेक्स कोशन की इन में से कौन सी किताब आलह मस्रूर के मजामीन का मजमुआ है पहला आफशन आपके पास में लब्स उमाना है दूसरा है तलाश वटवाजन तीसरा है मसरूर से बसीरत और चोथा है मजामीन नौ आप मुझे बताईएगा इस कोशन का सही जवाब क्या हो जाएगा करेक्टर अंसर क्या हो जाएगा अमीदे कि सब लोग भी सवाल का जवाब देचके होंगे तो इस कोशन का सही जवाब हो जाएगा तीसरा यानि मसरूर से बसीरत फिर मुझे बताईएगा लब्स उमाना किसकी किताब है तलाश व तोवाजन किसकी तस्निफ है और मजामीन नौ तो सबसे परे नोट कर लेंगे लब्स उमाना जो है ये शम्ष और रह्मान फारुकी की तस्निफ है इस तरह की चीज़ों को जरूद याद रखेंगे सिर्फ कोशन के आंसर से काम नहीं चलने वाला आफशन को भी क्लियर करना सीखे तलाश और तोवाजन किसकी तस्निफ है ये कबर रईस की तस्निफ है मजामीन नौकिस की तस्निफ है जिसे भी याद रखेंगे खलील और रह्मान आजमी इसलिए बहुत ही मुश्किल होता इस चीज़ को क्लियर करना कि हर आफशन आपको क्लियर हो जाए अंसर तो बताना आसान होता है लेकिन उनमें जो चीज़ें होती है उनको क्लियर करना ये डिफकल्ड चीज़ है और इनहीं चीज़ों को क्लियर करने से एक्जाम में नए कोश्टन को स्वाल करने में आपको मदब मिलती है अब मैं कुछ इंपॉर्टन चीज़ आप से पोछूँगा और इसी के साथ साथ में बताएंगे लंबी सड़क लंबी सड़क किसका अफसाना है जनली से जाब सब लोग बताएंगे लंबी लड़की लंबी सड़क तो नोट कर लिजेगा लंबी लड़की जो है ये बेदी का अफसानी मजमुआ है और लंबी सलक ये अफसाना है किसका कृष्ण चंदर का जरूर याद रखेगा कृष्ण चंदर का जरूर आप याद रखेंगे और ये इम्पोर्टन्ट है अब एक इम्पोर्टन्ट चीज़ और भी मैं आपसे पूछ रहा हूँ आप मुझे जवाब बता दीजेगा जल्दी से जवाब बताएंगे इम्पोर्टन्ट है मुझे बताएंगे नक्ष फर्यादी नक्ष फर्यादी जो है किसका शेयरी मजमुआ है नक्ष फर्यादी किसका शेयरी मजमुआ है जल्दी से जवाब बता देंगे तो इस स्वाल का सही जवाब हो जाएगा फैज, अहमद, फैज ये किसका शेरी मजमुआ है? फैज, अहमद, फैज का शेरी मजमुआ है जरूर जहर में आप रखिएगा चलिए, एक कोशिन का जवाब और भी आप मुझे बता देंगे इसी के साथ साथ में बताईएगा गुल-े-नगमा, गुल-े-नगमा किसका शेरी मजमुआ है? तो आपका जवाब हो जाएगा फिराग, गुरक, पुरी किसका है? फिराग, गुरक, पुरी का ये शेरी मजमुआ है जरूर याद रखेंगे, ये सब ही इंपोर्टन है एक्जाम में कोई भी कोशन आप से रिपीट यहां से किया जा सकता है तो आज के सेशन में बस इतना रखते हैं बलते अगली क्लास में तब तक कि लिए खुदा आफिज अपना ख्याल रखिएगा